दोस्तों, मेरे हाथ में है एक डिवाइस जिसका नाम है Chromecast. अब मेरे हाथ में ये क्यों है ये आगे आपको बताऊंगा। आगे वीडियो में हम जानेंगे कि क्या है ये डिवाइस और ये किस काम आता है। इसी के साथ साथ आज के वीडियो में मैं इसकी अनबॉक्सिंग भी करूंगा, तो दिखाता हूं आपको बॉक्स खोल के कि किस तरह का ये डिवाइस है और इससे हम क्या कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। चलिए करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। आप देख रहे हैं मैड एक्सप्लोरर। तो दोस्तों, मेरे हाथ में है Chromecast. ये एक ऐसा डिवाइस है जिसकी सहायता से आप अपने फ़ोन की स्क्रीन को एक बड़े स्क्रीन पर कास्ट कर सकते हैं। यानी आप अपने मोबाइल स्क्रीन की जो स्क्रीन है उसको आप अपने बड़े टीवी या किसी बड़ी स्क्रीन पर कर सकते हैं शो। जी हाँ, ये बहुत अच्छा डिवाइस है जिससे आप अपने फ़ोन की स्क्रीन को अपने टीवी में यूज़ कर सकते हैं और अपने फ़ोन में आप जो भी यूज़ करोगे वो आपके टीवी में दिखाई देगा। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, खोल के दिखाता हूँ आपको इस बॉक्स को क्या है और कैसा है इसके अंदर ये Chromecast. तो बॉक्स पे आप देख पा रहे होंगे 4K यहाँ पर लिखा हुआ है, 4K तक की वीडियो ये आपको दिखाता है। उसके बाद यहाँ पर बहुत सारी एप्लीकेशन है जिन्हें आप यूज़ कर सकते हो, यूट्यूब, स्पॉटिफाई, तो ये काफ़ी सारी जो ऐप्स हैं यहाँ पर भी देख पा रहे होंगे आप, यहाँ पर भी काफ़ी सारी ऐप्स हैं जो आप इसमें देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा कैसे ये फ़ोन की जो स्क्रीन है वो बड़ी स्क्रीन में टीवी में आपको कास्ट होती नज़र आ रही होगी। और यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि कैसे आप इसका सेटअप कर सकते हो। वीडियो में आपको बताऊंगा आगे कैसे आप इसका सेटअप कर पाएंगे अपने टीवी में। तो अभी यहाँ पर भी आप देख पा रहे होंगे काफ़ी सारी बातें लिखी है। यहाँ पर आप एचडी में इसकी जो है वीडियो क्वालिटी देख पाएंगे। वाईफाई स्पीड आपको अच्छी मिल जाती है इसमें। तो बहुत सारी बातें हैं ये इसके बारे में जो लिखी हुई हैं, देख सकते हैं आप, तो आप पढ़ सकते हैं इसको। उसके बाद चलिए मैं बॉक्स खोल के आपको ये डिवाइस दिखाता हूँ। तो सिंपली हमें ये बॉक्स खोल देना है। ये देखिए, इस तरह से मैं इसको नीचे ड्रैग करके निकाल लूँगा। तो ये हमारा डिवाइस है Chromecast. ये देखिए, अच्छी पैकिंग है कहा जाए तो। निकालता हूँ इसको। तो ये है हमारा डिवाइस, ये देखिए। तो देखने में तो काफ़ी ठीक लग रहा है मुझे, बट प्लास्टिक की जो क्वालिटी है वो काफ़ी चीप लग रही है मुझे, काफ़ी मतलब ज़्यादा अच्छी क्वालिटी नहीं है। वायर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। ये HDMI port है जिसे आप अपने HDMI device में लगाओगे, जिसमें ये पोर्ट होगा, टीवी या फिर कंप्यूटर की स्क्रीन उसमें लगा सकते हो आप इसे। यहाँ पर एक बटन दिया हुआ है और उसी के बगल में एक मिनी USB port भी दिया हुआ है, देख सकते हैं आप। तो वायर की क्वालिटी अच्छी है, बट इस डिवाइस की क्वालिटी मुझे ज़्यादा अच्छी नहीं लगी है। बाकी देखते हैं, अगर चलने में अच्छा है तो क्या प्रॉब्लम है, क्वालिटी से क्या लेना देना। गिरने वाली चीज़ तो है नहीं जो गिर जाएगी, एक बार लगा देंगे तो ये फिर लगी रहेगी वहीं पर ही। साइड में रखता हूँ इसको, देखते हैं बॉक्स में और क्या है। तो खोल के देखता हूँ बॉक्स में और क्या मिलता है हमें।
ये देखते हैं, इसमें एक केबल है, ये देख सकते हैं आप, खोल के दिखाता हूँ। ये एक केबल है जो अराउंड एक मीटर के आसपास की होगी, खोल के दिखाता हूँ आपको। तो हाँ, एक मीटर के आसपास की ही है ये केबल, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। तो ये जो है एक मिनी यूएसबी पोर्ट है इसके अंदर, दूसरा यूएसबी पोर्ट है, और ये एक जॉयस्टिक है इसकी वाईफाई के लिए, इसी से वाईफाई जो है रेंज निकलेगी। ठीक है, बॉक्स में और देख लेता हूँ कुछ है तो नहीं। ये एक यूज़र मैनुअल है इसमें, तो इसे ज़रूर पढ़ लेना आप कभी भी जब इसको ख़रीदते हो तो इसका सेटअप जो है ज़रूर कर लेना। अगर दोस्तों आप ये ख़रीदना चाहते हो तो लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप सीधे ख़रीद सकते हैं। तो बात करें डिवाइस की, तो ये देखिए, अभी के लिए आपको बता देता हूँ, बाद में आपको कनेक्शन ठीक से करके दिखाऊंगा अपने टीवी में। तो ये जो मिनी यूएसबी पोर्ट है इसको आपको Chromecast के अंदर लगा देना है, जहाँ पर इसका पोर्ट है ऐसे। उसके बाद जो दूसरी इसकी केबल है, ये वाली यूएसबी केबल, इसको आपको लगा देना है पावर के लिए। इससे आपको लगा देना है पावर के लिए, जो पावर मिलेगी। और ये HDMI port है जो आपको टीवी में लगाना है। उसके बाद आप इस डिवाइस को यूज़ कर पाएंगे। तो चलिए अब कनेक्शन करते हैं इसका टीवी में और बताता हूँ आपको कैसे आप इसका कनेक्शन कर सकते हो और कैसे हम इसका सेटअप करेंगे। तो ये हमारा टीवी है, इसमें आप देख पा रहे होंगे HDMI जो पोर्ट है ये, इसमें हमें वो केबल लगानी है जो डिवाइस के साथ है, ये वाली। तो इस केबल को हमें अपने टीवी में लगा देना है। HDMI केबल है ये, जिसे हम HDMI port में ही लगा सकते हैं। तो यहाँ पर इसको ऐसे लगा देंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद जो यूएसबी केबल है उसको इस डिवाइस को पावर देने के लिए हमें यूएसबी केबल जो है अपने टीवी में अदर ऑप्शन जो होता है हमारा यूएसबी का, उसमें हमें लगा देनी है। ये देखिए यहाँ पर ये जो है यूएसबी का ऑप्शन है, तो ये जो पोर्ट है यूएसबी पोर्ट है, इसमें ये केबल लगा देता हूँ, उल्टी है, हाँ ये देखिए, तो ये यूएसबी पोर्ट भी लगा दिया है। ठीक है, अब टीवी ऑन करने पर कुछ इस तरह से स्क्रीन आपको दिखाई देगी। तो यहाँ पर लिखा है सेट मी अप। तो chromecast dot com slash setup पे आपको अपने ब्राउज़र पर सर्च करना है, वहाँ पर आपको इसका सेटअप करना है। तो ये फ़ोन है मेरे हाथ में, टैबलेट है, तो यहाँ पर देख सकते हैं आप सेटअप का ऑप्शन आ रहा है। तो ये जो टैबलेट है इसकी जो स्क्रीन है वो टीवी में मिरर होने लगेगी। तो इस सेटअप के ऑप्शन पे क्लिक करना है हमें। ये देखिए सेटअप पे क्लिक करने के बाद इस तरह से ये सर्च करेगा। उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू करना है हमें। ये देखिए connection to connecting to Chromecast, तो कनेक्ट कर रहा है अभी ये, थोड़ा सा टाइम लगेगा इसमें।
अब यहाँ पर ये कोड लिखा है टीवी पर, देख सकते हैं आप ए फाइव ए फोर। तो ये जो कोड है यहाँ पर लिखा है कि did you see the code on your TV. तो अगर आपको दिखाई दे रहा है तो आपको कंटिन्यू करना है, yes I see the code. उसके बाद इसका सेटअप जो है कंप्लीट हो जाता है, वी आर ऑनलाइन. तो बहुत सारे जो Chromecast है उनमें इस तरह का ऑप्शन आता है कि आपको कोड जो है सबमिट कराना पड़ता है। तो चलिए अब इसको यूज़ करते हैं, रेडी टू यूज़ है ये हमारा Chromecast. तो अभी मैं यूट्यूब ओपन कर रखा है मैंने, तो जो भी मैं इसमें प्ले करूंगा वो हमारे टीवी में शो होगा। कैसे होगा चलिए बताता हूँ। जैसे मैंने वीडियो प्ले करी, ऊपर ये राइट में आप कास्ट का जो आइकन है दिखाई दे रहा होगा आपको, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है ये जो टीवी का जो नाम है ऊपर नीचे शो कर रहा है ओकवर टीवी, तो इसका नाम जो मैंने डाला था। तो अब ये जो हमारा टैबलेट है ये टीवी से कनेक्ट हो चुका है, देख सकते हैं आप। तो जो सेम वीडियो मेरे टैबलेट पर चल रही थी वो अब टीवी में भी चल रही है, ये देखिए, और बहुत अच्छी क्वालिटी के साथ प्ले हो रही है। तो दोस्तों अभी तो मैंने आपको YouTube से कास्ट करना बताया, अब मैं बताऊंगा आपको कैसे आप पूरी फ़ोन की जो स्क्रीन है वो अपने टीवी में कास्ट कर सकते हो। तो सिंपली हमें क्या करना होता है, अपने जो टैबलेट जिस फ़ोन की स्क्रीन को आप मिरर करना चाहते हो उसमें आपको सेटिंग के ऑप्शन में जाना होता है। उसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर सर्च करना होता है कास्ट। ये देखिए, ये जब आप सर्च करते हो तो इस तरह से ऑप्शन ओपन होके आएगा आपके सामने। ये तो ऊपर कास्ट का जो ऑप्शन है उस पर भी आप क्लिक करेंगे तब भी हो सकता है, और नीचे वायरलेस डिस्प्ले का ऑप्शन है उस पर क्लिक करेंगे तब भी हो सकता है। बहुत सारे स्मार्टफोन में वायरलेस डिस्प्ले का ऑप्शन होता है और कास्ट का जो ऑप्शन होता है वो तो सभी फ़ोन्स में होता है। तो कास्ट वाले पे जब हम क्लिक करेंगे तो इसे हमें ऑन करना होता है। यहाँ से ऑन करने के बाद टर्न ऑन करना होता है। उसके बाद ये सर्च करेगा तो जो भी टीवी, जो भी कास्ट का नाम होगा वो यहाँ पर शो हो जाएगा और आपको उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपकी जो मोबाइल की जो स्क्रीन है वो टीवी में शो होने लगेगी। ये देखिए, जो भी मैं अपने फ़ोन में कर रहा हूँ वो सब कुछ टीवी में हो रहा है, एक बड़ी स्क्रीन पर हो रहा है। देखिए, कुछ भी अगर मैं करता हूँ तो वो टीवी में दिखाई देगा। आप इसमें गेम्स खेल सकते हो, वीडियोस देख सकते हो, कुछ भी कर सकते हो अपने फ़ोन में। जो भी आप कर रहे हो वो आप टीवी में कर सकते हो। ये इसका एक फ़ायदा होता है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियोस लाते रहते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।